StudyIQ IAS। अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों I don't know आप में से कितने लोग जानते हैं, बट डेफिनेटली आप में से ज्यादातर लोगों ने पढ़ा होगा मंडल कमीशन की रिपोर्ट के बारे में। देखिए 1990 के शुरुआत में ये जो रिपोर्ट आई थी मंडल कमीशन की, उसको लेकर पूरे देश भर में बवाल हुआ था, पॉलिटिक्स हुई थी और एक आंदोलन छिड़ गया था। तो वो बेसिकली था Reservation को लेकर, जो OBC quota होता है उसी को लेकर। देखिए क्या हुआ है कि अभी 2018 में Rohini Panel का गठन किया गया था ओबीसी Sub-categorisation को लेकर, और फाइनली अब जाकर मैं आपको बता दूं लगभग 14 बार एक्सटेंशन दिया गया इस पैनल को, और फाइनली अब जाकर इन्होंने Rohini Panel ने अपनी जो रिपोर्ट है वो प्रेसिडेंट को सौंप दिया। आप देख सकते हो 14 extensions later panel on OBC sub quotas file report. तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि एग्जैक्टली है क्या, क्या किया गया इस पैनल के द्वारा, आखिरकार ओबीसी के अंदर सब कैटेगराइजेशन की मांग क्यों हो रही है, और इसकी वजह से अगेन देश में आप कह सकते हो जो पॉलिटिक्स है पूरा, उसमें एक बड़ा आपको चर्चा देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगेन ये बहुत ही सेंसिटिव मुद्दा है जब भी हम कोटा की बात करते हैं, Reservation की बात करते हैं। तो चलिए इसको डिटेल से जानेंगे, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो 11 अगस्त से 3 live batch again StudyIQ launch कर रहा है, प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी या फिर इंग्लिश में, जो भी आप लेना चाहते हो और प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी करना चाहते हैं, जिसके अंदर सभी आपको लाइव क्लासेस मिलेंगे, पर्सनल मेंटर अलॉट किया जाता है पूरे जर्नी के दौरान, वो आपके साथ रहते हैं, टेस्ट सीरीज हो गया, मतलब इसके अलावा आपको कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो सिंपली हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव। अंकित लाइव से आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा। 2025 की तैयारी कर रहे हैं तो ये ले सकते हैं, और इसके साथ साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए बहुत लंबे समय से इंतजार था कि जो ओबीसी का सब कैटेगराइजेशन है उसको देखने के लिए, उसकी जांच करने के लिए एक पैनल का गठन किया गया था जिसका नाम है रोहिणी कमीशन। अब ये रोहिणी क्या है? बेसिकली जो जस्टिस जी रोहिणी है, who is retired chief justice of Delhi high court, उनकी अध्यक्षता में 4 मेंबर का ये कमीशन का गठन किया गया था और 2017 में इसका अपॉइंटमेंट हुआ था। और अब जाकर सोच के देखिए, अब जाकर इसका जो रिपोर्ट है वो प्रेसिडेंट को सबमिट किया गया है। प्रेसिडेंट जो द्रौपदी मुर्मू हैं उनको थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई को ये सबमिट किया गया है। और आप देख ही सकते हो कि 14 बार, मतलब कि इसका जो एक्सटेंशन है, वैसे तो अगर आप देखोगे तो इसका रिपोर्ट बहुत पहले आ जाना चाहिए था, लेकिन बार-बार इस पैनल का एक्सटेंशन किया गया, किया गया। और आप देख सकते हैं ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी को इसी साल यहां पर फोर्टीन्थ बार जो एक्सटेंशन है वो दिया गया था, लेकिन अब फाइनली ये रिपोर्ट सबमिट हो चुकी है। अब ये जो कमीशन है उसको सेटअप किया गया था क्योंकि एक एक्शन पॉलिसी को लेकर प्रॉब्लम आ रहा था। बेसिकली क्या है ना कि जो ओबीसी को कोटा दिया जाता है, Reservation दिया जाता है, आपको पता है देश भर में चाहे जॉब हो गया, एजुकेशन हो गया, उसमें 27% का Reservation ओबीसी के पास है, Other Backward Classes के पास। लेकिन पिछले कुछ समय से प्रॉब्लम ये आ रही थी, बताया ये जा रहा था कि ये 27% Reservation का जो फायदा है वो कुछ ही लोग उठा पाते हैं और इसी की वजह से हमें यहां पर इसको सब, सब कैटेगराइज करने की जरूरत है और यही कारण है जिसकी वजह से ये कमीशन जो है वो गठन किया गया था। अब आप देख ही सकते हो कि जैसा मैं आपको शुरुआत में बता रहा था, ये जो रिपोर्ट है वो बहुत ज्यादा पॉलिटिकली सेंसिटिव है। देखो अभी के लिए इस रिपोर्ट के जो कॉन्टेंट्स हैं उसको पब्लिश नहीं किया गया है पब्लिक में, मतलब अभी हमें नहीं पता कि इस कमीशन ने क्या सजेशन दिया है क्या नहीं दिया है। लेकिन ये अगर सामने आया और स्पेशली अगले साल 2024 में लोकसभा का इलेक्शन है, तो देखना होगा कि क्या सरकार इसको पब्लिक करेगी कि नहीं करेगी, वो आगे देखने वाली बात होगी। लेकिन इसको थोड़ा सा हमें डिटेल में समझने की जरूरत है कि हम किस चीज के बारे में चर्चा कर रहे हैं, इसके कॉन्सेप्ट को समझने की जरूरत है। देखो सबसे पहले अगर हम बताएं कि ये पैनल क्यों गठन किया गया था, देखो जैसा कि मैं आपको शुरुआत दौर में बता रहा था कि गुज-, जो गवर्नमेंट जॉब्स हो गया, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हो गए, वहां पर जो एडमिशन लिया जाता है उन सभी जगहों पर आपको 27% Reservation किसके लिए होता है, Other Backward Classes, क्लासेस के लिए होता है। और मैं आपको बता दूं, ये ओबीसी की अगर आप लिस्ट देखोगे, सेंट्रल गवर्नमेंट जारी करती है, जो लिस्ट जारी करती है, उसके अंदर लगभग आपको 2600 एंटिटीज देखने को मिलेंगी, एंट्रीज देखने को मिलेगी। कहने का मतलब है कि 2600 अलग-अलग प्रकार के OBCs आपको देखने को मिलेंगे और इन सभी को ये 27% Reservation दिया जाता है। लेकिन क्या हुआ है, पिछले कुछ समय से ऐसा परसेप्शन बनता जा रहा है कि ये 27% का फायदा कुछ ही कम्युनिटीज उठा पाती हैं, मतलब कि जो एफ्लुएंट कम्युनिटीज हैं। देखो, देखो क्या है ना कि Reservation आखिरकार क्यों बनाया गया कि यहां पर जो अदर जो बैकवर्ड क्लासेस के लोग हैं उनको मेन धारा में लाया जा सके, उनको समाज में ऊपर लाया जा सके। अब मान लो यहां पर क्या है कि ओबीसी के अंदर भी आप देखोगे तो बहुत सारे अलग-अलग कम्युनिटीज आपको देखने को मिलेंगे। कुछ कम्युनिटीज ऐसे हैं जो ऑलरेडी क्रीमी लेयर में आते हैं, जो ऑलरेडी ऊपर आ चुके हैं। तो क्या हुआ है कि पिछले कुछ समय से ऐसा देखा जा रहा है कि वही इसका फायदा और ज्यादा उठाते जा रहे हैं। तो इसी की वजह से यहां पर मांग हो रही थी कि क्यों नहीं इसको फर्दर सब कैटेगराइज कर दिया जाए, मतलब ओबीसी के अंदर ये जो 2600 एंट्रीज हैं उसमें से ये क्यों नहीं डिसाइड किया जाता कि ये वाले जो कम्युनिटीज हैं वो अभी भी बहुत ज्यादा बैकवर्ड हैं, तो 27% में से 15% इनको मिलना चाहिए, फिर बाकी का जो 12% बचा वो बाकी के लोगों को मिल जाना चाहिए। तो इस तरह से जो Sub-categorisation होता है उसकी मांग यहां पर हो रही थी और यही कारण है, ये जो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की जो मांग हो रही है, यही कारण है जिसकी वजह से ये पैनल का गठन किया गया था। अब आप देख ही सकते हैं कि ये जो पैनल है जो मैं आपको बता रहा था, जस्टिस रोहिणी कमीशन, ये 2017-18 से इसकी जांच कर रही है। ये पैनल जो है इसके बारे में सब कैटेगराइजेशन को लेकर ये जो पूरा पैनल बनाया गया था वो इसका पूरा एग्जामिनेशन कर रही थी। लेकिन क्या होता है, 2020 में अगस्त के महीने में सुप्रीम कोर्ट की 5 जज बेंच का भी कुछ फैसला आ जाता है। मैं आपको बताता हूं थोड़ा सा क्या हुआ था। 2005 में एक डिसीजन आया था 5 जजों की बेंच का, EV Chinnaiah versus state of Andhra Pradesh. अब इसमें क्या था कि जो ईवी चिन्नैया थे वो ये क्लेम कर रहे थे कि जो एससी और एसटीज हैं इसमें किसी भी प्रकार का सब कैटेगराइजेशन नहीं होना चाहिए। मतलब कि अगर मान लो 27% ओबीसी का कोटा है तो इसको डिवाइड नहीं करना चाहिए कि 10% इसको मिलेगा, 5% इसको मिलेगा और बाकी का 10% 12% इनको मिलेगा, इसको सब कैटेगराइजेशन नहीं करना चाहिए। ऐसा 2005 में हुआ था। लेकिन ये जो डिसीजन आया था 2005 में ये सुप्रीम कोर्ट का, उसको वापस से रिवाइज करने की जरूरत है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने 2020 में बोल दिया। खैर उसको लेकर आगे कुछ खास हुआ नहीं है। लेकिन यहां पर अगर हम बात करें रोहिणी कमीशन के बारे में, तो जो रोहिणी कमीशन बनाया, बनाया गया था इनको तीन मेन काम दिया गया था, तीन मेन काम दिया गया था, ध्यान रखिएगा। अब वो तीन मेन काम क्या है? सबसे पहले इस कमीशन को यह बोला गया कि आपको पता लगाना है कि ये जो ओबीसी है, मतलब कि जो अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं, उसके अंदर कितना इनइक्वल इनइक्विटेबल distribution है, मतलब कि कौन इसका ज्यादा फायदा उठा रहा है, कौन इसका कम फायदा उठा रहा है, कौन कोई भी फायदा नहीं उठा पा रहा है। तो इसको पहले आपको जांच करनी चाहिए, ये पहला काम दिया गया। फिर दूसरा काम इनको ये बोला गया कि आपको एक साइंटिफिक अप्रोच लाना चाहिए, एक तैयार करना चाहिए फॉर्मूला जिसके हिसाब से हम इसको फर्दर सब कैटेगराइज कर सकें। और फाइनली उसके बाद आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि किस क्लासेस को, मतलब कि ओबीसी के अंदर कौन से कम्युनिटी को किस कैटेगरी के अंदर डालना है, किसको कितना यहां पर देना है Reservation, वो आपको तय करना है। तो ये तीन जो मेन काम है वो बेसिकली इस कमीशन को दिया गया था, रोहिणी कमीशन को दिया गया था। अब आप देख ही सकते हो कि जैसा मैंने आपको बताया 2017 में ये कमीशन बना था और ये बेसिकली सिर्फ 12 हफ्ते के लिए कमीशन बनाया गया था। इनको 12 हफ्ते के अंदर ये पूरा रिपोर्ट सबमिट करना था 3 जनवरी 2018 को, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाया। आप देख सकते हैं कि थर्टीएथ ऑफ जुलाई 2019 में कमीशन क्या करती है, गवर्नमेंट को एक एक पत्र लिखती है और उनसे ये कहती है कि देखिए ये जो लिस्ट है ना, जो मैंने आपको बताया 2600 जो एंट्रीज हैं ओबीसी लिस्ट के अंदर, उसमें बहुत सारे एम्बिक्विटीज हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, खामियां हैं, तो सबसे पहले हमें उसको रेक्टिफाई करना पड़ेगा। तो इसी की वजह से क्या होता है कि 2020 में जनवरी के महीने में ये जो तीन मेन काम दिया गया था कमीशन को, इसमें चौथा काम भी ऐड कर दिया जाता है, चौथा जो रेफरेंस है वो भी ऐड कर दिया जाता है। और ये कहा जाता है कि ओबीसी की लिस्ट में आपको सुधार करना है, मतलब कि ओबीसी की जो लिस्ट है 2600 कम्युनिटीज की, उसके अंदर अगर कोई भी रेपिटेशन हो रहा है, प्रॉब्लम्स हैं, इनकंसिस्टेंसीज हैं, एरर्स हैं स्पेलिंग की, ट्रांसक्रिप्शन की, तो उसकी सुधार आप करिए। ये चौथा काम भी यहाँ पर फाइनली कमीशन को दे दिया गया। तो अब क्वेश्चन ये है कि कमीशन का जब से गठन हुआ है तब से लेकर अभी तक इन्होंने क्या काम किया है। देखो क्या हुआ है ना, यहाँ पर एक और चीज मैं आपको बताता हूं। जुलाई 2019 में कमीशन ने यह कहा था कि हमारा जो रिपोर्ट का ड्राफ्ट है वो ऑलरेडी रेडी है। देखो 2017 में कमीशन बना, फिर 2018 में जनवरी के महीने में इनको अपना रिपोर्ट सबमिट करना था जो ये कर नहीं पाए, फिर एक्सटेंशन किया गया और 2019 में यहां पर इन्होंने ये बोला जुलाई 2019 में कि हमारा ड्राफ्ट रेडी है। लेकिन फिर क्या होता है कि ये जो चौथा वाला काम दिया गया था, आप देख सकते हो ना, ये जो चौथा वाला काम उनको दिया गया था कि आ, कि यहां पर लिस्ट के अंदर बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, एम्बिक्यूटीज हैं, उसको सुधारने के लिए फिर कमीशन क्या करता है, अगेन यहां पर सरकार को पत्र लिखता है और कहता है कि अगर हमें इसके अंदर सुधार करना है ना, लिस्ट के अंदर, ओबीसी लिस्ट के अंदर अगर सुधार करना है तो सबसे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि कौन सी कम्युनिटी की कितनी पॉपुलेशन भारत के अंदर है, क्योंकि वो डेटा अभी सामने नहीं था, लेटेस्ट डेटा नहीं था। तो यहां पर कमीशन ने यह कहा कि आप हमें कुछ बजट अलाउ करिए, कुछ पैसा दीजिए ताकि हम ऑल इंडिया सर्वे कर सकें कि कौन सी ओबीसी की कितनी पॉपुलेशन है, ओबीसी के अंदर जो अलग-अलग कम्युनिटीज हैं उनकी कितनी पॉपुलेशन है अभी प्रेजेंट में देश के अंदर। और इसी की वजह से क्या हुआ, ये डिले होता क्या। लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं, जब 2019 में लोकसभा का चुनाव आया था तो लोकसभा चुनाव में यहां पर कमीशन ने यह कहा कि हमें ये ऑल इंडिया सर्वे करने की जरूरत नहीं है, और इसी की वजह से क्या होता है कि ऑल इंडिया सर्वे एक्चुअली होता नहीं है। क्योंकि अब देखो क्या है ना, आपको पता होगा यहां पर कि सेंसस होने वाला है देश के अंदर। अब सेंसस तो 2021 में हो जाना चाहिए था, लेकिन क्या हुआ है वो डिले होता गया है, बिकॉज क्योंकि अब कोविड वगैरह की वजह से डिले होता गया। अब बताया जा रहा है कि 2024 तक ये पूरा जो सेंसस है, जनगणना है, वो पूरी कंप्लीट की जाएगी। तो क्या हुआ था 2018 में होम मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी, उस समय होम मिनिस्टर राजनाथ सिंह थे, अब तो अमित शाह हैं। तो क्या है कि उन्होंने ये कहा था 2018 में कि जो सेंसस होगा 2021 का, उसमें ओबीसी का भी डेटा कलेक्ट किया जाएगा। देखो अभी तो पूरे देश भर में आप देखोगे जो अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो मांग कर रही हैं कास्ट सेंसस की, मतलब देश के अंदर कितनी कौन सी कास्ट है उसको लेकर यहां पर जनगणना की जाए। लेकिन बीजेपी उसको नहीं मान रही। बीजेपी का कहना है कि नहीं, हम उसको नहीं होना देना चाहते। स्पेशली बिहार के अंदर आप देखिए तो इसको लेकर एक बड़ी पॉलिटिक्स चल रही है। यहां पर क्या हुआ है कि बिहार सरकार ने यहां पर कहा है कि हम बिहार के अंदर कास्ट सेंसस करेंगे, तो इसको लेकर पिटीशन वगैरह डाला गया था। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, कल ही यहां पर यह ऑर्डर आया है पटना हाईकोर्ट का और सारे पिटीशंस को रिजेक्ट कर दिया गया, क्योंकि पिटीशंस ये कह रहे थे कि कास्ट सेंसस मत कराने दीजिए। लेकिन अब यह क्लियर हो गया है और आप कह सकते हैं कि बिहार गवर्नमेंट बहुत ही जल्द बिहार के अंदर कास्ट सर्वे कंडक्ट कराएगी। लेकिन all over India level basis पर आप देखोगे तो कास्ट सेंसस नहीं होगा अभी के लिए, तो बीजेपी का यह कहना है। वो देखने वाली बात होगी कि एग्जैक्टली कास्ट सेंसस हो पाता है कि नहीं। लेकिन अगर कास्ट सेंसस हो जाता तो आपको एग्जैक्ट नंबर पता चल जाता कि ओबीसी के कितने हैं, एससी के कितने हैं, एसटी के कितने हैं।
तो दोस्तों I hope कि आप समझ रहे होंगे कि ये कितना ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, ये पॉलिटिकली कितना सेंसिटिव है। यहां पर अगर मान लो कास्ट सेंसस में आ जाता है कि इस एससी की पॉपुलेशन इतनी बड़ी है, तो फिर उस, उस हिसाब से यहां पर Reservation की भी मांग उठेगी। तो कहीं ना कहीं उसी को देखते हुए बीजेपी कह रही है कि हम कास्ट सेंसस नहीं होने देना चाहते। खैर खैर यहां पर एक और चीज मैं आपको बताता हूं, जो कमीशन बनाया गया था, रोहिणी कमीशन बनाया गया था, उन्होंने 2018 में कुछ डेटा का एनालिसिस किया था और वो डेटा में यह देखा था कि ओबीसी का जो कोटा है ना 27%, उसमें एक्चुअल में कितने परसेंट कास्ट, अ, कम्युनिटीज को कितना फायदा होता है। जैसे कि अगर आप देखोगे तो 2018 में पिछले 5 साल के डेटा का, मतलब 2013 से लेकर 2018 तक के डेटा का एनालिसिस किया गया, जिसके अंदर 1.3 लाख सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब्स का एनालिसिस किया गया। फिर इसके अलावा देश भर में जितने भी यूनिवर्सिटीज हैं, आईआईटी हैं, एनआईटी हैं, आईआईएम हो गया, एम्स हो गया, वहां पर पिछले 3 साल में 2015 से 2018 के बीच में कितना कोटा गया है OBCs को, उस, उ, उसका एनालिसिस किया गया। अब देखिए इसमें बहुत ही चौंकाने वाला फि-, फिगर था। चौंकाने वाला फिगर क्या था, उसमें यह बोला कमीशन ने कि देखिए 97% जॉब्स और एजुकेशन जो Reservation है जो ओबीसी को मिलता है वो सिर्फ 25% ओबीसी कास्ट को मिलता है। जैसे कि मान लो अगर मैं कहता हूं 100 ओबीसी कास्ट हैं, ठीक है, तो देश भर में जितना भी 97% Reservation ओबीसी के पास जाता है उसमें से 25% OBCs को ही ये 97% का फायदा मिलता है। फिर इसके अलावा आप देख सकते हो ये भी बताया गया कि 10 ओबीसी कम्युनिटीज ऐसी हैं जिनको 25% फायदा होता है जॉब्स एंड सीट्स के अंदर। मतलब कहने का मतलब बेसिकली यही है कि कुछ कम ओबीसी कम्युनिटीज जो हैं वो ज्यादा फायदा ले रही हैं इस 27% का। ये भी आप देख सकते हो, अगेन ये फिगर बताया गया कि न-, 983 ओबीसी कम्युनिटीज हैं जिनको Reservation में सिर्फ 2.6% का फायदा होता है, ठीक है। तो इसीलिए I hope कि अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा डिटेल में कि आखिरकार ये Rohini Panel बनाने का मेन मकसद क्या था। वो यही था कि यहां पर Sub-categorisation किया जाए। अब देखिए रिपोर्ट तो प्रेसिडेंट को सबमिट हो गई है, अब सरकार का निर्णय होगा कि क्या, क्या ये जो रिपोर्ट है क्या उसको पब्लिश किया जाए कि नहीं किया जाए। जैसे कि मैं, मैं इसको पि-, पिछले जो 1990 में जो चीजें हुई थी कुछ वैसा ही होता हुआ देख रहा हूं, क्योंकि 1990 में यही हुआ था, मंडल कमीशन की जो रिपोर्ट थी उसको पब्लिक नहीं किया जा रहा था, लेकिन उसको लेकर एक पूरा आंदोलन निकला था और फाइनली मंडल कमीशन की रिपोर्ट आई और उसके बाद OBCs को 27% का Reservation दिया गया। तो क्या ये ओबीसी का Sub-categorisation का जो रिपोर्ट है क्या वो सरकार लाएगी नहीं लाएगी, वो समय बताएगा। बट I hope कि वीडियो से आपको कुछ जानकारी मिली होगी। और लेकिन जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं कि who has the right to decide who will be included in the list of scheduled caste and scheduled tribe, मतलब कि एससी और एसटी की जो लिस्ट होती है उसके अंदर किसको रखा जाएगा किसको नहीं रखा जाएगा, इसका डिसीजन फाइनल किसका होता है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया को लेकर आप जुड़ पाओगे। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, करना चाहते हैं, then just join, join this course by using the code Ankit live to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।